हलो दोस्तों सब्सक्राइब कीजिए हमारे इस चैनल को और साथ ही इस खंटी वाले बटन को धबा दे ताकि सारी जानकारी आपको बताते हैं ताकि आपके जीवन में वह जानकारिया काम की साबित हो सके इसके साथ ही आपको नए नई वीडियो बताते रहते हैं दोस्तों आप भी महाकाल के भक्ते हैं और अगर आप इनकी करपा अपने जीवन में पा लेते हैं इनका अगर कोई व्यक्ति अपने जीवन में आशिरवाद प्राप्त कर लेता है तो उसको उसके जीवन में केवल और केवल खुशिया मिलती है इस उपाय को करने से आपको अपने जीवन में यहीं कुशियों का तो ऐसास होगा ही होगा यह कुछ यह तो आपको मिलेगी ही मिलेगी इसके साथ ही यह उपाय करने के बाद आप जिस कारिय को करना चाहते हैं उस कारिय में आपको 100% सफलता मिलेगी और वह आपके कारिय पूर्ण रूप से बनने लगेंगे तो बात करते हैं ऐसा कौन सा उपाय है जिसको आपको करना चाहिए दोस्तों यह उपाय क्या जाएगा सनी वार के दिन आपको 21 सनी वार यह उपाय करना होगा सरल उपाय है आपको कोई भी समझ्चा नहीं आएगी तो पीपल के पेड के नीचे आपको क्या करना है कि सर्शो का एक तेल का दीपक आपको अर्बित करना है तो प्रतेएक सनी वार की साम को आपको क्या करना है कि पीपल के पेट के पास्ट लेदाए वहाँ पर भगवान सनी देव का आपको ध्यान करना है और सनी देव का ध्यान करने के बाद उनके लिए आपको प्रात्ना करनी है अपने चुकारे चाहते हैं उसके मुनोकामना भगवान से मांग कर एक दीपक आपको जला देना है सरस्यो के तेल का और उसमें आपको थोड़ी सी काला तिल और काली उड़त उस दीपक में डाल देनी है उसके बाद उस दीपक के उपर से साथ आरती जिस परकार लेते हैं उस परकार उस आरती को लेना है और उसके बाद आपको क्या करना है पीपल के बेड को छूप कर इस मंत्र ओम स सने चराय नम इस मंत्र का 21 वार जाप करना है भगवान सनी दीव का दिव्य मंत्र है जो कोई भ मंतर का 21 बार जाप करता है उसको कभी भी अपने जीवन में शमिश्याएं नहीं देखनी पड़ती तो आपको इस मंतर का जाप करने के बाद पीपल के पेड को छूकर चुप चाप अपने घर की तरफ आ जाना है दोबारा आपको उस पेड की तरफ नहीं देखना है इतना पर रात जोगनी गती से बढ़ता जाता है और आपके कारियों में आपको निश्चित तोर पर सफलता मिलती है आपके कारिये निश्चित तोर पर पूरे होने लगते हैं मैं उम्मीद करता हूं कि मेरी ये जानकारिया आपको अच्छी लगे तो आप हमारे वीडियो को लाइक क सब्सक्राइब कीजेगा ताकि ऐसी जानकार्या अपलोड होते ही तुरंत आपको मिल जाएगी और आपका काम भी तुरंत परभावशे बन जाएगा